Tehri की एक ऐसी ग्राम सभा जहां हर युवा करता है स्वरोजगार, हर युवा जुड़ा है एडवेंचर स्पोर्ट्स के कारोबार से। इस ग्राम सभा के युवाओं ने शहर की नौकरी छोड़ अपनाया स्वरोजगार। rafting और कैंपिंग कारोबार से कमा रहे लाखों रुपए। जहां एक ओर हर कोई सरकारी नौकरी के पीछे भाग रहा है, वहीं uttarakhand की एक ऐसी ग्राम सभा है जहां के युवा सरकारी नौकरी के बारे में सोचते भी नहीं हैं। जी हां, यहां के युवा एडवेंचर का कारोबार कर हर साल लाखों रुपए की कमाई कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं Tehri जिले के बवानी ग्राम सभा की। Tehri के बवानी ग्राम सभा के लोगों ने साहसिक पर्यटन के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने की नई इबारत लिखी है। खास बात यह है कि इस ग्राम सभा में लगभग सभी युवाओं ने वाटर स्पोर्ट्स के अलावा कैंपिंग, ट्रैकिंग आदि में अपने जीवन यापन करने की ठानी है। ऋषिकेश से महज 12 किलोमीटर की दूरी पर Tehri जिले की 500 आबादी वाली ग्राम सभा बनवानी में करीब 80 परिवार रहते हैं। ये लोग पहले कृषि और दूध उत्पादन पर निर्भर थे, लेकिन आज के बदलते परिवेश में यहाँ के लोगों ने भी अपने आप को बदला है। यहाँ के युवाओं ने गंगा तट के नजदीक होने के चलते पहले rafting, कायक और बीच कैंप संचालन के गुर सीखे और फिर पर्यटन में रोजगार की संभावना तलाशते ग्रामीण युवकों ने चंदा एकत्रित कर पहले कुछ राफ्टें खरीदी, जिससे आमदनी अच्छी हुई तो इससे गांव के कई लोगों की आजीविका चलने लगी। देखते देखते आज लगभग पिचानवे फीसद गांव पर्यटन पर निर्भर है, जिसमें कुछ ही लोग ऐसे हैं जो घरों से बाहर नौकरी कर रहे हैं, वो भी वो जो सरकारी पद पर हो या जन्म से ही प्रवासी हो। वाटर स्पोर्ट्स के कारोबार से जुड़े सुरेंद्र रतोड़ी का कहना है कि वहां पिछले 10 साल से साहसिक खेल का कारोबार कर रहे हैं। क्षेत्र को पर्यटन कारोबार में अधिक बढ़ावा मिल सके, इसको लेकर सभी युवा एकजुट होकर काम कर रहे हैं। हमारा मकसद है कि हम दूर दराज की नौकरियों के भरोसे ना रह सके, अपने ही क्षेत्र में एडवेंचर का काम कर सके। इससे पलायन पर भी ब्रेक लगेगा और आमदनी भी होगी।
पिछले दस सालों से साहसिक खेलों का कारोबार कर रहे हैं, क्षेत्र को पर्यटन को कारोबार को अधिक बढ़ावा देने के लिए, जिसको लेके हम युवा टीम एकजुट होकर पूरे गांव वाले एकजुट होकर काम कर रहे हैं। इससे हम बाहर की नौकरी के भरोसे ना रहें, ये अपने क्षेत्र में अपने क्षेत्र को आगे बढ़ाते हुए चले और अपने बिजनेस भी करें, दो पैसा हम कमाएं यहीं से, हमें बाहर जाने की जरूरत नहीं, इससे प्लान भी रुकेगा और आमदनी भी बनेगी।
वहीं बीच कैंप संचालक धनवीर भंडारी का कहना है कि पहले गांव के युवा नौकरी करने तक सीमित थे, लेकिन अब वो नौकरी दे रहे हैं। गांव के सभी लोगों का rafting ही अब व्यवसाय बन गया है।
जी सेवेंटी फाइव परसेंट लगभग लगभग हमारे पूरी ग्राम सभा से प्रत्येक घर से सेवेंटी फाइव परसेंट लोग इस व्यवसाय से जुड़े हैं। सर इसमें ऐसे है कि जैसे हम लोग अगर बाहर भी जाएंगे तो आठ दस हज़ार पंद्रह हज़ार की नौकरी, होटल में जाएंगे तो दस पंद्रह हज़ार से ज़्यादा पहले नहीं मिल पाता, नहीं मिल पाएगा। लेकिन दस पंद्रह पंद्रह बीस हज़ार लड़के यहीं पर कमा लेते हैं अपना मंथली के हिसाब से पंद्रह बीस हज़ार रुपये। सर हमारा आठ से दस आठ से दस महीने यहाँ पर लड़के काम करते हैं। अगर जिनको या तो अपना खेती बाड़ी कर लेते हैं या फिर अगर किसी को रिवर गाइड है, जो खास करी जो रिवर गाइड हैं, तो कई बार वो बाहर नदियों में भी चले जाते हैं जुलाई अगस्त में। यहाँ सीजन ऑफ होता है तीस जून को, जुलाई अगस्त में कोई बैंगलोर निकल जाता है, कोई लद्दाख चले जाता है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भारत को आत्मनिर्भर बनाने की बात को कहीं ना कहीं भवानी ग्राम सभा के युवा सार्थक करते नजर आ रहे हैं। स्वरोजगार अपनाने और आत्मनिर्भर बनने की इस ललक से अन्य युवाओं को भी प्रदेश की पर्यटन गतिविधि में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने का मौका मिल सके, इसको लेकर सरकार को इन युवाओं को और अधिक बल देना होगा ताकि अध्यात्म और पर्यटन के लिए विश्व भर में मशहूर योग की इंटरनेशनल कैपिटल ऋषिकेश की एक अमिट छाप बन सके। पंजाब केसरी टीवी के लिए ऋषिकेश से अमित रतूड़ी की रिपोर्ट।